दोस्तो सब्सक्राइब कीजे हमारे चैनल को यहां पे ख्लिक करके और इस बेल आइकन को भी दबाईए जिससे आप हमारी सारी लेटिस रेसिपी सबसे पहले देख सकें नमस्कार दिपास किचन में आपका स्वागत है आज हम आपको आलू बालने का सही तरीका बताएंगे कि आलू को किस तरह बॉयल करें कि वह पांट में बॉयल हो जाए और आलू गेले रहो और फटे नहीं और हमारा कूकर भी अंदर से काला मार पड़े हमारी पहली टिप है कि अगर हम आलू बालते समय आलू में पानी कम डालेंगे तो वह गीले नहीं होंगे क्योंकि ज़्यादा पानी की वज़े से आलू गीले वाते हैं और सबजी बिमारी गीली वाती है अगर हम सूखी आलू छोगते हैं और अगर हम आलू का पाठा बनात हमारी दूसरी टिप है कि अगर अगली टिप है यह हमने नीबू के रस निकाले वे छिलके लिए हैं इनको हम फ्रीज में डाल देते हैं निचोड़ने के बाद और जब में सब्सक्रिशन अगरे जूं के यह क्काले टाateurs हमारा अंधरोय और आलू अलोक को अच्छी से साफ कर लिए दहो के पहले बना अलोक डिलिया है इस पर हम डालेंगे पानी पानी बहुत कम डालेंगे हमने करिब लिया है तीन चुथाई गिलास इसी में डालेंगे नमक डालेंगे और खाने अला सोडा और ये हमने नीबू के छिल के लिए है अब इसको हम अधकर लगाएंगे हाई प्रेंग एक सी्टी आने तक लो कर लेंगे कि एक्ति ओंपर दोस्टी को अचुके लिके प्रे예ंगे और दूसरे या यह गार्षेलिं यह को बंद कर देंगे दूसरी शीटी आ चुकी है अब यहां पर हम गयस को बन कर देंगे और प्रशार निकलने का वेट करेंगे देखें इसे प्रशार निकल गया है अब इसके हम खोलते हैं देखें हमारे आलू कहीं से फटे नहीं है अब यह आपको हम चेक करके दिखाते हैं गरम बहुत है देखें कहीं से फटे नहीं है अब इस पर हम देखेंगे हम लेक चाकू लिया है चाकू से हम आर पार देखें कर इस तरह से अगर हम आलू बॉइल करेंगे तो आलू मेरे बिल्कुल सही तरह से बॉइल होएंगे अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंदा है आप हमारे वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ